हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम इसमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनके मुख्यालय ट्रिक से याद करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा विश्व मौसम विज्ञान संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। तो देखो, इस विश्व मौसम विज्ञान संगठन में मौसम आ रहे हैं तो मौसम को रिलेट करेंगे मौसम से। जो मौसम होता है ना, आंधी, तूफान, बारिश, और जेनेवा को रिलेट करेंगे जानलेवा से। जेनेवा जानलेवा। तो मौसम के कारण क्या होता है, कई बार कई लोगों की जान भी चली जाती है ना, आंधी, तूफान, भूकंप, बिजली के कारण कई लोगों की जान चली जाती है। तो कैसा होता है, मौसम जानलेवा होता है। तो इसकी ट्रिक क्या हो जाएगी कि मौसम कैसा होता है, जानलेवा होता है। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में। जेनेवा जानलेवा। तो स्वास्थ्य के कारण कई लोगों की जान चली जाती है ना, अगर स्वास्थ्य खराब हो जाए तो कई लोगों की जान चली जाती है। तो क्या होता है, स्वास्थ्य भी क्या होता है, जानलेवा होता है। मौसम भी जानलेवा होता है, स्वास्थ्य भी क्या होता है, जानलेवा होता है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन में व्यापार आ रहे हैं तो देखो इसको रिलेट करेंगे व्यापार से। जिनेवा जानलेवा। व्यापार क्या जाता है ना, तो कोई व्यक्ति व्यापार करने जाता है समुद्री रास्ते से, तो क्या कर, वहाँ पर क्या मिल जाते हैं, समुद्री लुटेरे। वो क्या कर देते हैं, जानलेवा हमले कर देते हैं। तो जानलेवा हमले कब होते हैं, जब व्यापार करने जाते हैं लोग तब। तो व्यापार में क्या होता है, जानलेवा हमला होता है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। श्रम को रिलेट करेंगे श्रम, परिश्रम से। तो कई बार परिश्रम भी क्या होता है, जानलेवा होता है। जैसे कई बार सुना है ना कि कोयला की खदानों में, कई खदानों में विस्फोट हो जाते हैं जिससे कई लोगों की जान चली जाती है। तो परिश्रम भी क्या होता है, जानलेवा होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा, जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट, रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। तो रेड क्रॉस को कैसे रिलेट करेंगे, जब हम रोड पर जा रहे होते हैं तो वहाँ पर कोई बोर्ड लगा होता है रेड साइन में कि आगे मत जाना, आगे क्या है, खतरा है। तो क्या होता है, अगर हम उस रेड को क्रॉस कर जाएंगे तो क्या होगा, जानलेवा हमला भी हो सकता है। तो क्या हो जाएगा, रेड को क्रॉस मत करना, नहीं तो जानलेवा हमला हो सकता है। नेक्स्ट, विश्व शरणार्थी संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। तो शरणार्थी में यहाँ पर आगे शरण आ रहा है तो इसको रिलेट करेंगे किसी की शरण लेने से। कोई व्यक्ति जा रहा है, उन पर जानलेवा हमला हो जाएगा तो क्या करेगा, किसी की शरण में जाएगा ना, आसपास कोई घर ढूंढेगा, कोई व्यक्ति ढूंढेगा, उसे शरण लेगा।
तो क्या हो जाएगा कि अगर किसी पर जानलेवा हमला हो जाता है तो वह क्या करता है, किसी की शरण में जाता है। नेक्स्ट, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा। तो इसको कैसे रिलेट करेंगे? बौद्धिक को रिलेट करेंगे बुद्धि से, बौद्धिक बुद्धि। तो कोई व्यक्ति जानलेवा हमले से कैसे बच सकता है? अपनी बुद्धि का प्रयोग करके, बौद्धिक संपदा का यूज करके। तो कोई व्यक्ति जानलेवा हमले से कैसे बच सकता है? अपनी बुद्धि का यूज करके, बौद्धिक संपदा का यूज करके। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये भी जेनेवा में है। तो इसको कैसे रिलेट करेंगे? दूरसंचार में आगे दूर आ रहा है और लास्ट में यहाँ पर संघ आ रहा है, तो कैसे रिलेट करेंगे कि हे भगवान हमारे घर पर कभी भी जानलेवा हमला ना हो, वो दूर से ही निकल जाए, हमारे संग कभी भी ना आए। तो इसकी ट्रिक क्या हो जाए कि जानलेवा हमला कभी भी हम हमारे दूर से ही निकल जाए, कभी भी हमारे संग ना आए। नेक्स्ट है, विश्व बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। ये कहाँ पर है? अमेरिका में। वाशिंगटन डीसी अमेरिका में है। तो वाशिंगटन डीसी में डीसी आ रहा है तो इसको रिलेट करेंगे, अमेरिका जो है वो अपने आप को डीसी समझता है ना कि मैं ही सबसे ताकतवर देश हूँ। तो उसने बोला कि विश्व बैंक में अपने पास रखूंगा, तो सभी देश बोले ठीक है रख ले। तो विश्व बैंक किसको दे दिया? अमेरिका को, वाशिंगटन डीसी अमेरिका को। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। तो जहाँ पर विश्व बैंक होगा वहीं पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा रखी जाएंगी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कहाँ पर होंगी? जहाँ पर विश्व बैंक होगा। तो ये भी कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। तो जहाँ पर विश्व बैंक होगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष होंगे, वहीं पर क्या होगा? वित्त का लेन देन होगा, अंतर्राष्ट्रीय वित्त का लेन देन। तो अंतर्राष्ट्रीय वित्त का लेन देन कहाँ होगा? जहाँ विश्व बैंक होगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष होंगे, वो कहाँ पर है? डीसी अमेरिका के पास में, तो वाशिंगटन डीसी अमेरिका। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। तो देखो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ में यहाँ पर विकास आ रहा है ना, तो अंतर्राष्ट्रीय विकास कौन करेगा? जिसके पास विश्व बैंक होगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्राएं होंगी, तो वो किसके पास है? वाशिंगटन डीसी अमेरिका के पास में। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार उपग्रह संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। देखो पीछे तो आया था अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का, उसमें तो क्या था? दूरसंचार संघ था, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर था? जेनेवा में। दूरसंचार संघ, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर था? जेनेवा में। उसको कैसे रिलेट किया था कि भगवान जानलेवा हमला हमारे घर पर कभी भी ना हो, दूर से ही निकल जाए, हमारे संग कभी भी ना आए, क्या जानलेवा हमला। और यहाँ पर आ रहा है दूरसंचार उपग्रह संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। तो इसको कैसे रिलेट करेंगे? जो दूरसंचार उपग्रह होते हैं ना, तो उसको लॉन्च करने में बहुत पैसा लगता है, बहुत रुपए लगते हैं, बहुत खर्चा आता है। तो क्या होगा, कौन लॉन्च करेगा? जिसके पास में विश्व बैंक होगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्राएं होंगी। तो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार उपग्रह कौन लॉन्च करेगा? जिसके पास में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा होंगी। तो वो किसके पास है? वाशिंगटन डीसी के पास।
नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वियना, ऑस्ट्रिया में। तो इसको कैसे रिलेट करेंगे परमाणु ऊर्जा को परमाणु बम से? तो परमाणु बम जहाँ भी गिराया जाता है वहाँ पर क्या हो जाता है? वीरान हो जाता है ना, वहाँ पर कुछ भी नहीं होता फिर। तो क्या हो जाएगा? वियना को रिलेट करेंगे वीरान से, वीरान बंजर हो जाती है भूमि। तो परमाणु बम गिराने से क्या हो जाती है? भूमि वीरान हो जाती है, बंजर हो जाती है। ये वियना कहाँ पर है? ऑस्ट्रिया में। वियना को रिलेट किया है वीरान से, तो परमाणु ऊर्जा से क्या होता है? वीरान हो जाता है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास, वियना ऑस्ट्रिया में। तो इसमें क्या आ रहा है? औद्योगिक विकास। वियना को यहाँ रिलेट करेंगे बिना, बिना से। कोई भी राष्ट्र अपना औद्योगिक विकास बिना क्या नहीं कर सकता, प्रगति नहीं कर सकता। तो क्या हो जाएगा? औद्योगिक विकास बिना कोई भी देश आगे नहीं बढ़ सकता। तो क्या होगा कि औद्योगिक विकास बिना, बिना वियना बिना। या फिर ऐसे रिलेट कर दो कि परमाणु ऊर्जा का यूज बम बनाने में नहीं बल्कि किसमें करो? औद्योगिक विकास बनाने में करो, नहीं तो क्या हो जाएगा? वीरान हो जाएगी जगह। नेक्स्ट है पेट्रोलियम उत्पादक देशों का संगठन, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वियना ऑस्ट्रिया में। तो पेट्रोल भी कैसा होता है? परमाणु बम का जैसा होता है ना, जहाँ गिर जाए वह बड़ा खतरनाक होता है ना। तो क्या हो जाएगा कि पेट्रोल से भी क्या हो जाता है? वीरान हो जाती है जगह, पेट्रोल गिरा दिया जाए तो भी। तो दोस्तों आपको हमारी ये ट्रिक कैसी लगी, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके ज़रूर बताना। Thank you.